आज मैं बहुत दुखी हूं, बहुत चिंतित हूं। ये लाइव वीडियो मैं करने वाला नहीं था, मगर एक सर्वे जो कल रिलीज हुआ है उस सर्वे को पढ़कर मैं मजबूर हो गया कि मैं लाइव आकर आप लोगों को बता सकूं कि मैं क्यों चिंतित हूं, क्यों दुखी हूं। अगर आप लोग ये लाइव सर्वे पढ़ेंगे, अगर आप लोग ये सर्वे पढ़ेंगे जो ऑक्सफैम ने रिलीज किया है कल, तो आप लोग भी दुखी हो जाएंगे और चिंतित हो जाएंगे। कल एक सर्वे रिलीज हुआ है और ऑक्सफैम ने यह सर्वे रिलीज किया है कि हमारे देश का जो 73% wealth है वो हमारे देश के सिर्फ 1% लोगों के पास है। तो हमारे देश के 73% wealth को, हमारे देश के 73%, हमारे देश का 73% wealth है वो सिर्फ 1% लोगों के पास है। अब ये 1% लोग हैं कौन? ये 1% लोग अंबानी, अडानी जैसे बिलियनर्स हैं और हमारे सेलिब्रिटीज और सुपरस्टार्स और पॉलिटिशियंस हैं। मतलब हमारे देश की जो पॉपुलेशन है वो 125 से 130 करोड़ के बीच में है। तो 125 करोड़ की आबादी में से जो 73% wealth है वो सिर्फ 1 करोड़ लोगों के पास है और वो 1 करोड़ लोग हमारे पॉलिटिशियंस हैं, हमारे अंबानी जी हैं, हमारे अडानी जी हैं और हमारे फिल्म स्टार्स हैं। वो फिल्म स्टार्स जो ब्लैक मनी अर्न करते हैं, वो पॉलिटिशियंस जो ब्लैक मनी अर्न करते हैं, पर उन्हें कोई नहीं पकड़ता। और जो बचा हुआ 27% wealth है वो देश के 99% लोगों के पास है, यानी कि 124 करोड़ लोगों के पास है। मेरे भाइयों, ये है, ये है हकीकत Acche Din का कि अमीर अमीर बन रहा है और गरीब गरीब बनता जा रहा है दिन ब दिन। इसे कहते हैं कैपिटलिज्म। हमारे मोदी जी हर जगह हर जगह जाकर ये दिखाना चाहते हैं कि वो गरीबों के गरीबों के रहनुमा है, गरीबों के मसीहा है, कि वो एक सोशलिस्ट प्राइम मिनिस्टर हैं। सच्चाई ये है कि वो एक कैपिटलिस्ट प्राइम मिनिस्टर हैं। आज देश को कोई चला रहा है वो तो वो सिर्फ और सिर्फ बिजनेसमैन है। अंबानी जी और अडानी जी इस देश को चला रहे हैं और यही सच्चाई है मेरे भाइयों। इस बात को आप स्वीकार कर लो। अब कुछ भक्त ये भी कह सकते हैं कि कांग्रेस के वक्त भी तो ऐसा ही हाल था, तो मैं आपको बता दूं, मैं करेक्ट कर दूं कि 2016 तक देश का जो ये 1% पॉपुलेशन है, इनके पास 58% wealth था, जो बुरा है मैं मानता हूं, मगर मोदी जी के आने के बाद ये 58% wealth 78% तक बढ़ गया। मतलब कांग्रेस के वक्त पे 1% पॉपुलेशन के पास, यानी 1 करोड़ लोगों जो जो सेलिब्रिटीज है हमारे, इनके पास, और जो बिलियनर्स हमारे, इनके पास 58% wealth था, और अब मोदी जी के आने के पास इनके पास 78% wealth हो गया है।
मेरे भाइयों, एक वक्त के लिए हम मान लेते हैं कि कांग्रेस सरकार जो थी वो चोर थी। आपने चोर को हटा दिया, बहुत अच्छा किया। इसका मतलब ये नहीं कि आप डाकू को लाकर बैठा दो। आप जाकर पढ़ें, ये गूगल पे बस टाइप करें ऑक्सफैम सर्वे ऑफ इंडिया, आपको मिल जाएगा ये। अगर आपको लग रहा है कि मैं ऐसा कुछ झूठ कह रहा हूं, इनफैक्ट ये वायरल हो चुका है ये न्यूज अब तक तो। और ये जो एक परसेंट लोग हैं, एक परसेंट यानी कि एक crore out of 125 crore to 130 crore population, ये एक परसेंट करोड़ जो एक करोड़ लोग हैं, इनकी वेल्थ में बढ़ोतरी, कितनी बढ़ोतरी आप सुनकर दंग रह जाएंगे। इनकी वेल्थ में 20 लाख करोड़ की बढ़ोतरी हुई है, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट की बजट जितनी है उनकी वेल्थ में उतनी बढ़ोतरी हुई है। तो आने वाले वक्त में मेरे भाइयों, हमारा बजट जो है लोकसभा में डिसाइड नहीं होगा, बल्कि अंबानी जी और अडानी जी के घर पे बैठकर डिसाइड होगा इंडियन बजट। मेरे भाइयों, आप समझो, मोदी जी कहते हैं कि मैं किसानों का सेवक हूं, मैं किसानों का मसीहा हूं, किसानों का रहनुमा हूं, और आप महाराष्ट्र में और मध्य प्रदेश में किसानों पे गोले चलवा देते हैं। तो हमारे देश में अमीर अमीर बन रहा है और गरीब गरीब बनता जा रहा है। क्यों है इतनी इनइक्वालिटी? क्यों? मेरे भाइयों, ये हकीकत है Acche Din के। Acche Din तो आए हैं देश में, मगर अंबानी जी और अडानी जी के, आम जनता के Acche Din नहीं आए। मेरे भाइयों, समझो इस बात को। मेरी कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं है मोदी जी से, बस देश से प्रेम है, इसलिए आकर ऐसा लाइव वीडियो बनाता हूं मैं। मेरे भाइयों, आप देख लो पेट्रोल प्राइस। मैं आपको एक डेटा दिखाना चाहता हूं कि पेट्रोल प्राइस किस तरह मोदी जी ने और मोदी जी की सरकार ने सिस्टमैटिकली पेट्रोल प्राइस बढ़ाया है। ये डेटा सुनकर आप दंग रह जाएंगे। थोड़ा सब्र रखें, पेशेंस रखें, मैं आपको दिखाता हूं कि पेट्रोल प्राइस को इन्होंने कितनी चतुरता से और शातिर शातिर तरीके से इन्होंने पेट्रोल प्राइस को बढ़ाया है। एक दिसंबर को पेट्रोल प्राइस था 67.71 रुपीस, दो दिसंबर को 67.78, उसके बाद 68.02, चार दिसंबर को 68.34, इसी तरह पॉइंट पॉइंट बढ़ाकर 14 दिसंबर को सत्तर रुपए 70.40 हो गया। इसी तरह थोड़ा और बढ़ाते बढ़ाते गए वो 20 दिसंबर को पेट्रोल प्राइस इन्होंने कर दिया 70.85। आपको समझ नहीं आ रहा है, पॉइंट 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 पैसे बढ़ाते दिन ब दिन एक पैसे, दो पैसे, दस पैसे, बीस पैसे करके ये पेट्रोल की प्राइस बढ़ा रहे हैं। आपको पता नहीं चल रहा है, लोग समझ नहीं आ रहा। मतलब ऐसा नहीं कि 63 से सीधा 80 कर दिया, हर दिन 10 पैसे 20 पैसे बढ़ाते बढ़ाते उसके बाद 31 दिसंबर को 71.68 रुपीज, उसके बाद 5 जनवरी को 72.44 रुपीज, उसके बाद 11 जनवरी को 78.50 रुपीज और आज पेट्रोल का दाम मुंबई में 80 रुपए है। मतलब 63 रुपए से 80 रुपए पेट्रोल का दाम आ गया। और आप अब भी कहते हैं कि Acche Din आ गए।
मेरे भाइयों, Acche Din नहीं आने वाले जब तक आप निकलकर बाहर अपनी आवाज को नहीं उठाएंगे। दाल का प्राइस कांग्रेस के टाइम पे साठ रुपए था। मैं कांग्रेस की रहनुमाई नहीं कर रहा हूं यहाँ पे, मैं ये कह रहा हूं कांग्रेस चोर है, इसका मतलब ये नहीं कि आप डाकू को लाकर बैठा देंगे। दाल का प्राइस कांग्रेस के टाइम पे, जो कांग्रेस के टाइम पे दाल का प्राइस था दो सौ रुपए, कांग्रेस के टाइम पे दाल का दाम था अस्सी रुपए और अब हो गया है दो सौ रुपए। एलपीजी का दाम था चार सौ रुपए, अब आठ सौ रुपए। ट्रेन का फेयर सिक्स रुपए पर किलोमीटर था और अब ट्रेन का फेयर नौ रुपए पर किलोमीटर है। दूध चालीस रुपए लीटर मिलता था और अब दूध पचास रुपए लीटर मिल रहा है। तो देखिए मेरे भाई, समझिए इस बात को, अंबानी जी और अडानी जी को फर्क नहीं पड़ता इस बात से कि दाल का दाम दो सौ रुपए हो जाए या चार सौ हो जाए। उनके लिए अगर आप दाल का दाम एक लाख रुपए भी कर देना पर केजी तो फर्क नहीं पड़ता, उनके पास पैसे की भंडार है, वो दाल एक लाख रुपए में खरीद लेंगे, वो एक बूंद पानी भी एक लाख रुपए में खरीद लें, उनके, उनके लिए उन्हें फर्क नहीं पड़ता इस बात से। दाल का दाम बढ़ रहा है, पेट्रोल का दाम बढ़ रहा है, डीजल का दाम बढ़ रहा है, पानी का दाम बढ़ रहा है, दूध का दाम बढ़ रहा है, इससे फर्क आपको और आम जनता को पड़ता है मेरे भाइयों, आपको और आम जनता को पड़ता है। तो आप उठिए और अपनी आवाज उठाइए और सरकार से पूछिए कहां है Acche Din. मोदी जी कहते हैं कि मैं डेवलपमेंट के लिए आया हूं यहां पर। गुजरात इलेक्शन में डेवलपमेंट पे बात ही नहीं की उन्होंने। अगर आप डेवलपमेंट के लिए सच में आए हैं तो गुजरात इलेक्शन आप डेवलपमेंट के बेसिस पे जीतिए ना। क्यों आपको ये स्टंट्स करने हैं कि हार्दिक पटेल की sex CD leak, sex CD leak हो गई? अब हार्दिक पटेल की सेक्स सीडी लीक हो गई, इस बेसिस पे जीतना चाहते हैं गुजरात इलेक्शन? राहुल गांधी हिंदू है या नहीं है, इस बेसिस पे जीतना चाहते हैं गुजरात इलेक्शन? हमारे ex prime minister Manmohan Singh ji वो पाकिस्तानी डेलीगेट से मिलकर एंटी नेशनल है, इस बेसिस पे जीतना चाहते हैं गुजरात इलेक्शन? और फिर जाकर कहते हैं आप कि मैं एक डेवलपमेंट का पुजारी हूं। मोदी जी, किसके आंख में धूल झोंक रहे हैं आप? मैं अपने वीडियो को यहां खत्म करना चाहता हूं एक बात कह के, मोदी जी, हमारे आदरणीय प्रधान सेवक जी, बड़ी इज्जत से नाम ले रहा हूं मैं आज आपका, क्योंकि अब मुझे भी डर लगता है जिस तरह की वारदात अगर सुप्रीम कोर्ट के जज के साथ हो सकता है, मिस्टर लोहिया के साथ हो सकता है, मैं तो आम इंसान हूं, आज हूं कल नहीं रहूंगा अगर आप चाहेंगे तो, है कि नहीं मोदी जी? तो बड़े प्यार से, नम्रता के साथ आपसे कह रहा हूं कि मोदी जी, 2019 का इलेक्शन बहुत पास है, संभल जाइए, वरना जो जनता आपको उस कुर्सी पे बैठाई है वो जनता आपको वहां से हटा भी सकती है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, इस वीडियो को इतना शेयर करें, आप इतना शेयर करें कि लोगों तक ये बात पहुंच सके कि अमीर अमीर बन रहा है इस देश में और गरीब गरीब बन रहा है। लोग जान सके कि आज देश को अंबानी और अडानी जैसे लोग चला रहे हैं। लोग जान सके कि उनका wealth 20 लाख करोड़ रुपए एक साल में बढ़ जाता है, जो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट की बजट है। इस वीडियो को शेयर करें, WhatsApp पे शेयर करें, Facebook पे शेयर करें, इतना शेयर करें कि शायद ये वीडियो हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी तक पहुंच जाए।